Hello everyone, welcome to the session. आज की क्लास में हम पढ़ने जा रहे हैं पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की सिक्स्थ क्लास की हिंदी की किताब पहली भाषा फर्स्ट लैंग्वेज और उसमें उसका आठवां पाठ जो कि है पेड़ की कहानी आत्मकथा। तो आज हम इस पाठ को डिटेल में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। मैं जब अपने गुणों का बखान करने लगूं तो मुझ पर अपने मुंह मियां मिट्ठू बनने का दोष मत लगाएं। अब यहाँ का जो पेड़ है वो बोलता है कि जब मैं अपने जो गुण है उनका वर्णन करने लगूं, बखान का मतलब होता है वर्णन करना, उनको दर्शाना, तो उस टाइम पे मेरे पे झूठा या मेरे पे ऐसा भी दोष मत लगाना कि मैं अपनी प्रशंसा अपने मुंह से कर रहा हूँ। उसके बाद बोला गया है, मैं तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि डींग नहीं हाँकूंगा, मिथ्या कथन मेरा स्वभाव नहीं, ना मैं कपूर शंख हूँ ना शेख चिल्ली। अब यहाँ पर पेड़ बोलता है कि मिथ्या कथन कहने का मतलब झूठ कहना, कोई चीज सच ना बोलना, तो झूठ कहना वो मेरा स्वभाव नहीं है, वो मेरी आदत नहीं है कि मैं झूठ आप लोगों से बोलूं। ना तो मैं कपूर शंख हूँ, मैं गप्पे भी नहीं हाँकता, और ना ही मैं कोई शेख चिल्ली हूँ। ठीक है, मेरी आदत है कि मैं आपको सच बताऊंगा। मैं हूँ आपका चिर परिचित पड़ोसी, आपके आंगन का निवासी। तो यहाँ पे चिर परिचित का मतलब आप ये कह सकते हैं चिरकाल से परिचित, जिससे आप भली भांति जानते हैं, मैं वो आपका पड़ोसी हूँ। ठीक है, आगे बताया गया है, वाटिका की शोभा आंख का तारा पेड़, मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा। अब यहाँ पर जो शब्द मुश्किल है वो है वाटिका। वाटिका का मतलब होता है मैं बगीचा की शोभा हूँ, मैं बगीचे की सुंदरता हूँ। और ये भी बोला गया कि मैं आंख का तारा हूँ, कहने का मतलब मैं बहुत प्यारा हूँ, और मैं कौन हूँ? पेड़। तो मैं जो भी बोलूंगा आपको सच ही बोलूंगा। तो आगे पेड़ क्या बोलता है सुनते हैं। मैं नन्हे से बीज के रूप में धरती के गर्भ में छिपा रहता हूँ। जल, लवण, रसायन आदि का भोजन खा पाकर मैं पनपता हूँ, पुष्ट होता हूँ। अब यहाँ पर जो पेड़ है वो अपनी असलियत बताता है, अपनी सच्चाई बताता है। तो वो बोलता है कि मैं बीज हूँ जो धरती के अंदर रहता हूँ, फिर बाकी सब चीजें जो मुझे मिलती है खुराक, तो फिर उसको पाकर मैं पुष्ट होता हूँ। कहने का मतलब मैं मजबूत बन जाता हूँ। आगे, अपनी जड़ें आसपास बिखेर कर मजबूती से पैर जमा लेता हूँ।
फिर छोटे से अंकुर के रूप में भूमि फोड़ बाहर निकलकर सिर हिलाने लगता हूँ। अब यहाँ पर जो पेड़ है वो बोल रहा है कि मैं छोटे से अंकुर, मतलब आप ये कह सकते हैं अंकुर मतलब आप कह सकते हैं जैसे बीज जो है वो अंकुरित हो जाते हैं ना, उसमें से स्प्राउट्स निकल जाते हैं, मतलब शूट्स निकल जाती है, वैसे ही मेरे अंदर से कुछ एक रूट्स भी निकलती है और ऊपर की तरफ को एक पौधा जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है धरती के ऊपर की तरफ को, ठीक है। और फिर बताया गया है बढ़ते बढ़ते मैं विशाल वृक्ष का रूप धारण कर लेता हूँ, बड़ा बन जाता हूँ। वृक्ष, सचमुच मेरा ये नाम आपको अवश्य जरूर सुहावना लगता है, अच्छा लगता है। इस नाम के ध्यान में आते ही आप भला क्या सोचते हैं? ठंडी और ताजगी से भरपूर छाया मिलती है, आसपास खेलते हुए बच्चे, छाया तले विश्राम करते हुए थके यात्री, स्वादिष्ट फल जैसे बेर, जामुन, आम और ना जाने क्या क्या चित्र फोटो आपके मन में उभरते आ जाते हैं। मेरा और प्राणी जगत का चोली दामन का साथ है। प्राणी जगत मतलब हम जीव जंतु जो है हमारा और पेड़ का चोली दामन का साथ है, मतलब हमेशा का साथ है। ऐसा नहीं है कि ये जो साथ है वो अभी अभी बना है, तो सदियों से चलता आ रहा है। तो हम कह सकते हैं चोली दामन का साथ मतलब हमेशा का साथ है जो चलता रहेगा ही रहेगा। आगे बताया गया है, प्रकृति मुझे जीवन देती है, प्राणी मेरी देखभाल करते हैं, बदले मैं उन्हें सहारा देता हूँ, उनके जीवन का आधार बनता हूँ। मैं भले ही प्राणी जगत की तरह गतिशील मतलब चल फिर नहीं सकता, परंतु मुझे पत्थर की भांति जड़ समझना भी भूल होगी। अब तो मेरी गिनती प्राणियों में होने लगी है। मेरा भी अपना एक जीवन है। वसंत आने पर मैं भी आपकी तरह खुशी से खिल उठता हूँ और पतझड़ आने पर उदास होने का मेरा स्वभाव प्राणी जगत से मिलता जुलता है। छोड़िए इन नीरस बातों को। नीरस मतलब हम कह सकते हैं बिना रस के, जिसमें कोई स्वाद ही नहीं है। तो हम ये जो बातें हैं जो नीरस है, जिसमें कोई स्वाद ही नहीं है, बेतुकी बातें हैं, हम वो जो बातें हैं उनको छोड़ देते हैं, आगे बढ़ते हैं, कुछ और अच्छी बातें करते हैं। और पेड़ कहता है मैं आपको अपने बारे में और जो चीजें हैं वो बताता हूँ।
आइए कुछ मतलब की बात करें। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं सर्वव्यापक हूँ। आप पूछेंगे कैसे? देखिए, नगर के बाजार में आप सब जगह फल देखते हैं, नित्य फलहार करते हैं, ये मेरे ही अंग हैं। अब यहाँ पर जो मुश्किल शब्द है वो है सर्वव्यापक। तो जो शब्द सर्वव्यापक है, ये वाला जो शब्द है, इसका मतलब ये होता है कि सब जगह विद्यमान, या आप कह सकते हैं सब जगह पाया जाने वाला। ठीक है, आगे विद्यमान का मतलब आप ये भी कह सकते हैं जो मौजूद होता है, पाई जाने वाली चीज, वो चीज बताई गई है, मैं हर जगह पाया जाता हूँ। रसोई घर में जलाने की जो लकड़ी है, कुर्सियां, मेज, खिड़कियां, दरवाजे, सब मेरे ही घास पत्तों से ही तो बना है। जिस गाड़ी या जहाज में आप यात्रा करते हैं उसका निर्माण मेरी ही तो लकड़ी से हुआ है। मैं प्राणी जगत का जीवन दाता हूँ, मतलब जीवन देने वाला। अन्न, फल, फूल आदि से उन्हें तृप्त, मन तो भरता ही हूँ, परंतु उससे भी बढ़कर उन्हें प्राणवायु यानी ऑक्सीजन का दान भी देता हूँ। जब प्राणी सांस लेते हैं या वस्तुएं जलती है, चीजें जलती है, तो वायुमंडल में विद्यमान ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड नाम की एक विषैली गैस में बदल जाती है। मेरे पत्ते इस विषैली गैस को पी जाते हैं और सूर्य के प्रकाश के सहायता से इसे फिर ऑक्सीजन और कार्बन में बदल देते हैं। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है, जो हम रिलीज करते हैं जब हम सांस लेते हैं, वो पेड़ जो है अपने अंदर समाकर उसको धूप की किरणें मिलते ही उसको ऑक्सीजन में और कार्बन में बदल देते हैं। ठीक है, ये जो विषैली गैस है, कहने का मतलब ये एक दूषित गैस है, ये हमारे लिए हानिकारक है, लेकिन पेड़ पौधे इसका भी हल लेकर आते हैं। ऑक्सीजन वायु में छोड़ देते हैं और कार्बन से पौधों में अन्न, सत्व और मिठास पैदा करते हैं। सत्व मतलब सार। मेरे पत्ते प्रकृति के अद्भुत प्रयोगशाला है, एक्सपेरिमेंट चैनल, जहां विषैली गैस को प्राणवायु और जीवों के भोजन में बदलने का एक कार्य निरंतर चलता रहता है हमेशा। पुराणों में एक कथा आती है कि समुद्र मंथन से निकले भयंकर हलाहल विष को भगवान शंकर ने स्वयं ही पी लिया था और इस तरह से विश्व का कल्याण किया था।
मुझे भी उनका अनुकरण करने का गौरव प्राप्त है। तो यहाँ पर जो मुश्किल शब्द है जैसे समुद्र मंथन मतलब सागर को मथने से, ठीक है, और कल्याण करने का मतलब ये है कि किसी का भला करना, अनुकरण करना मतलब पीछे चलना, और गौरव का मतलब होता है बड़प्पन। आगे बढ़ते हैं। मेरे पत्ते वाष्पन कण कण हवा में छोड़ते हैं जो हवा को ठंडा करते हैं, और ठंडी हवा वर्षा लाने में सहायक होती है, मददगार होती है। वर्षा के जल से प्राणियों को जीवन भी मिलता है, खेती हरी भरी भी होती है और प्राणियों को भोजन मिलता है। जंगलों और पहाड़ों में मैं अपने दल बल के साथ मीलों लंबी पंक्तियों और घने जंगल में निवास करता हूँ। पंक्तियों यानी लाइनों। पक्षी मुझ पर बसेरा लेते हैं, रहने की जगह, और पशुओं को मैं आश्रय देता हूँ। मैं भूमि तल की उपजाऊ मिट्टी को वर्षा के जल में बह जाने से रोकता हूँ, जड़ें पकड़ के रखती हैं। मैं बाढ़ जल के वेग को कम करके घर धरती को नष्ट होने से बचाता हूँ। मेरे शरीर से प्राप्त होने वाले कच्चे माल से दुनिया के बड़े बड़े कारखाने यानी इंडस्ट्रीज चलती हैं। मैं जीवनदायक अमूल्य औषधियों और जड़ी बूटियों को जन्म देता हूँ जो प्राणियों के रोग का निवारण, रोकने का हल करती है, मतलब जो बीमारियां होती हैं उसका हल देती हैं और उनका जो स्वास्थ्य है, कहने का मतलब उनकी जो सेहत है वो भी सही करती हैं। औषधियां मतलब दवाइयां, ठीक है। तो यहाँ पर वो यही बोल रहा है कि मेरे कितने सारे फायदे हैं। पेड़ बता रहा है कि मैं सबको औषधियां देता हूँ, दवाइयां देता हूँ, ठीक है, और लोग मेरी दवाइयाँ खा के ठीक भी होते हैं। बाकी मैं पहाड़ों में तो लंबे लंबी लाइनों में मिलता हूँ एक तरीके से। आगे, राम रावण युद्ध में मेघनाथ के प्रहार से जब लक्ष्मण मूर्छित हो गए तो मैंने ही संजीवनी बूटी से उन्हें प्राणदान दिए, जीवन दिया। सर्वत्र व्याप्त मलेरिया नाम के भयंकर रोग से जीवों की रक्षा करने वाली कुनीन मेरे ही एक भाई सिंकोना नाम के वृक्ष से प्राप्त होती है। अब यहाँ पे जो बताया गया है कि जो आ, मलेरिया नाम का जो आ, बीमारी है, ठीक है, सर सर्वर्ण मतलब जो सब जगह फैलती है, ठीक है, वो जो है उसकी जो दवाई है वो मेरी एक भाई से मिलती है, सिकोना नाम के एक वृक्ष है, उससे सबको वही दवाई जो है वो प्राप्त होती है। मतलब मेरा इतना ज़्यादा फायदा है कि मेरे ही भाई बंधुओं से जो बीमारी ठीक करने की चीज़ें हैं वो आप सबको वहाँ से ही मिल जाती है। मेरी निमोलियों के गुण कौवा तक जानता है।
मेरी हरियाली आंखों को ज्योति देती और मन को प्रसन्नता देती है। ज्योति मतलब रोशनी। पीपल, नीम, what, चीड़, ताड़, नारियल, शीशम, देवदार आदि मेरे असंख्य भाई विश्व के हर कोने में बसे हुए हैं और प्राणी जगत का कल्याण करने में हर समय लगे रहते हैं, भलाई करने में। परोपकार मेरे जीवन का ध्येय है। ना मैं किसी से ईर्ष्या रखता हूँ ना द्वेष। द्वेष यानी वैर। बुराई का बदला भलाई से देना मेरे जीवन का आदर्श है। लकड़हारा मेरे शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देता है, किंतु बदले में मैं उसके कुटुंब का पालन करता हूँ। कुटुंब मतलब परिवार। बच्चे ईंट पत्थरों के प्रहार से मुझे घायल कर देते हैं, चोट दे देते हैं, फिर भी मैं उनसे प्यार करता हूँ। ईंट पत्थर के बदले में उन्हें जामुन, बेर और पक्के आम देकर प्रसन्न कर देता हूँ। वेद और पुराण मेरी महिमा गाते हैं, गुण गाते हैं। दूसरों का भला करने में ही मैं अपने जीवन को सार्थक समझता हूँ। इसी में अपने को धन्य मानता हूँ, मानता रहूंगा। ठीक है, तो ये है कि वो बताता है कि मैं निरंतर लगातार लोगों की मदद करता हूँ और हमेशा बुराई का जो बदला है वो मैं अच्छाई से ही देता हूँ। तो ये थी आज की क्लास। मैं उम्मीद करती हूँ आप सबको ये पाठ डिटेल में समझ आ गया होगा कि पेड़ क्या कहना चाहता है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे, till then take care, bye bye.